फ्रेंड्स, shimla mirch और आलू की सब्जी तो आपने बहुत बार खाई होगी, एक बार ना मेरे तरीके से बनाकर खाइएगा गाइस। सच में बता रही हूँ, देखते ही आपके जीभ पे ना पानी आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपको एकदम अलग तरीके से बनाना सिखाऊंगी ये shimla mirch. तो चलिए देरी ना करके फटाफट से अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। Hello everyone, welcome back to my channel kunj ki rasoi. So दोस्तों, बनाते हैं shimla mirch आलू की एकदम नए तरीके से सब्जी। सो फ्रेंड्स, shimla mirch आलू की सब्जी बनाने के लिए हमने दो shimla mirch ले ली है और चार पांच हमने ले लिए हैं प्याज, और यहाँ पे मैंने आठ से दस ले लिए हैं आलू। अब चलिए दोस्तों, इनको अच्छे से हम छील के कट कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने shimla mirch और आलू प्याज काट के रख लिए हैं। तो यहाँ पे shimla mirch और प्याज मैंने एक साथ कट कर ली है। तो जो हमने shimla mirch कट करी है ना, वो जैसे हमने कढ़ाई पनीर बनाते हैं ना, तो हमने वैसे ही इसको कट कर लिया है और आलू को भी अच्छे से कट करके अच्छे से वॉश कर लिया है। तो चलिए दोस्तों, अब सब्जी बनाते हैं। उसके लिए चलते हैं अपनी गैस की तरफ। तो फ्रेंड्स, गैस पे हमने कढ़ाई रख दी है, फ्लेम को ऑन कर दिया है और यहाँ पे हमने डाल दिया है सरसों का तेल। तो चलिए दोस्तों, अब हम इसको अच्छे से गर्म होने देते हैं, पकने देते हैं तेल को। सो फ्रेंड्स, तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। तो यहाँ पे हमने एक चम्मच जीरा डाल दिया था और इसको अच्छे से हम भून लेंगे। जीरा अच्छे से भुन चुका है तो एक पिंच करके डाल देंगे हींग। हींग से बहुत ही अच्छा टेस्ट बढ़ जाता है सब्जी में। अब गाइस, यहाँ पे हमने तीन प्याज अच्छे अच्छे से कद्दूकस कर ली थी और इसी के साथ में हमने हरी मिर्ची भी कद्दूकस कर ली थी, तो ये हम इसमें डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद अब एक चम्मच हम डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। ये मार्केट में इजीली से मिल जाता है पैकेट वाला। तो चलिए दोस्तों, अब हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से मिला लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से मैं इसको मिला लूँगी। तो अब हम क्या करेंगे, इसी बीच में हम यहाँ पे मसाले ऐड करेंगे। मसाले में हम डालेंगे आधी चम्मच हल्दी पाउडर और आधी चम्मच डाल देंगे हम लाल मिर्ची पाउडर। तो गाइज़, ये हमने डाल दिया। अब इसको अच्छे से हम मिला लेंगे। मिलाने के बाद गाइज़, इसको ना अच्छे से हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि हमारा जो वो जो मसाला है ना वो जले ना। तो इसको पानी डाल के अच्छे से हम भुनने देंगे। इतने ये भुन रहा है इतने हम टमाटर की तैयारी कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने दो तीन टमाटर ले लिए हैं, उनको ना छोटे छोटे पीसेस में हम कट कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों, फटाफट से मैं ये टमाटर कट कर लेती हूँ। सो फ्रेंड्स, टमाटर हमारे अच्छे से कट चुके हैं। इसी बीच में हमारा ना मसाला भी बहुत अच्छे से भुन चुका है। अब जो कटे हुए टमाटर है ना वो हम इसमें डाल देंगे। डालने के बाद ना गाइस, मसाले में अच्छे से हम इसको मिला लेंगे। तो फ्रेंड्स, अब हम क्या करेंगे, इसमें स्वाद अनुसार डालेंगे नमक, जैसा आप खाते हो वैसा डाल सकते हैं। और डालने के बाद गाइस, इसको ना अच्छे से हम मिला लेंगे नमक को। तो चलिए दोस्तों, मैं अच्छे से इसको मिला लेती हूँ और इसको मिलाने के बाद गाइस अच्छे से इसको हम मसाले में भुनने देंगे टमाटर को। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं टमाटर हमारे बहुत ही अच्छे से भुन चुके हैं, आप देख सकते हैं। तो मैं इसको ना स्पैचुला से अच्छे से मतलब मैश कर रही हूँ ताकि बिल्कुल अच्छे से मैश हो जाए। अब क्या करेंगे, हम इसमें डाल देंगे आलू पहले। तो यहाँ पे मैंने आलू डाल दिए। अब यहाँ पे shimla mirch और प्याज भी डाल देंगे। ये देखिए दोस्तों, डालने के बाद ना इसको अच्छे से हम मिला लेंगे।
तो ताकि जो सब्जी में ना हमारे ये मसाले अच्छे से मिल जाएं। ये देखिए दोस्तों, तो चलिए दोस्तों इसको परफेक्ट तरीके से हम इसी तरीके से मिलाते जाएंगे। ये देखिए दोस्तों, तो फ्रेंड्स बहुत ही अच्छे से हमारे मसाले मिल चुके हैं सब्जी में। अब हम क्या करेंगे, एक छोटे साइज़ की हम ले लेंगे प्लेट और प्लेट इसके ऊपर ढक देंगे इस तरीके से। तो चलिए दोस्तों इसको हम अच्छे से पकने देते हैं पंद्रह मिनट के लिए। तो फ्रेंड्स पंद्रह मिनट हो चुकी है और जो हमारी सब्जी ना परफेक्ट तरीके से बन चुकी है। तो यहाँ पे हमने मैगी मसाला डाल दिया और हमने यहाँ पे हरा धनिया कट करके डाल दिया है और इसको ना अच्छे से हम मिला लेंगे। तो ये बहुत ही अच्छे से मिल जाएगा। ये देखिए दोस्तों परफेक्ट तरीके से ये मिल चुका है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, तो यहाँ पे मैंने एक टुकड़ा ले लिया था पनीर का। तो यहाँ पे हमने पनीर को अच्छे से कस लिया था और हम पनीर को इसमें डाल देंगे। तो फ्रेंड्स पनीर से ना बहुत ही बढ़िया टेस्ट बढ़ जाता है। एकदम नए तरीके से हमारी ये shimla mirch aloo की सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है, आप देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम क्या करेंगे, सब्जी हमारी एकदम से परफेक्ट तरीके से बन चुकी है। तो यहाँ पे हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और गाइस अब हम क्या करेंगे, इसको ना दूसरे बर्तन में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे, क्योंकि ये लोहे की कढ़ाई है तो लोहे की कढ़ाई में हम सब्जी ज़्यादा देर तक नहीं रखते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं इसको दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने ये कटोरे में ट्रांसफ़र कर ली है सब्जी को। अब हम क्या करेंगे, ऊपर से इसकी ना गार्निशिंग कर देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो मैंने बचा हुआ पनीर था ना उसकी मैं अच्छे से गार्निशिंग कर दूंगी। तो चलिए दोस्तों मैं इसकी अच्छे से फाइनल लुक दिखा देती हूँ आपका। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं गर्मा गर्म हमारी shimla mirch ki sabji बनकर तैयार हो चुकी है। ऊपर से मैंने गार्निश कर दिया है पनीर से जो हमने कद्दूकस किया था और हरे धनिए की पत्तियों से। तो देखिए दोस्तों देखने में कितनी प्यारी सब्जी हमारी लग रही है, जितनी प्यारी है ना उतनी गाइस खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। बिल्कुल हमने अलग तरीके से नए तरीके से बनाकर आपको दिखाई है और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्ट बढ़ के आया है। तो एक बार ट्राई ज़रूर करना। आप नॉर्मली सब्जी बनाते हैं ना उससे बढ़िया आपको ये सब्जी लगेगी। तो एक बार ट्राई ज़रूर करना। घर आए मेहमान को भी इसको बनाकर खिलाएंगे ना तो सच में गाइस इसकी ना आपसे रेसिपी ज़रूर पूछेंगे। तो एक बार ट्राई ज़रूर करना, बड़े बच्चों सबको पसंद आएगी और ये ना पराठों से ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो मैंने तो भाई पराठे से खा के इंजॉय किया था। तो पास से भी देख लीजिएगा इस कितनी यमी लग रही है ना देखने में, तो सच में देख के ही जी ललचा रहा है। और भाई मेरे तो जी पे पानी आ गया। तो मैंने तो ये पराठों से इंजॉय किया था। तो, तो आप किससे खाना पसंद करेंगे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। सो फ्रेंड्स आज की हमारी shimla mirch aloo की sabji आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, भर भर के लाइक कर देना भाई, बिल्कुल भी कंजूसी मत करना। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि हमारी ये नई तरीके की shimla mirch और आलू की सब्जी आपको कैसी लगी। और फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि बाकी लोग भी अपने घर में बनाकर खा सके और इन्जॉय कर सके। फुल वॉच करने के लिए वीडियो दिल से थैंक यू सो मच। बड़े हो तो आशीर्वाद दे, ढेर सारा प्यार दे और गाइज ऐसी सपोर्ट बनाए रखें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ न्यू रेसिपी के साथ। Bye bye, take care, love you.